हालो एवरीवन दिस इज वीडियो रिगार्डिंग एपक्स उनिवर्सिटी जेपूर यार हाला कि कुछ दिनों में जब से जो है सी यू इटी का उनिवर्सिटी वगरा डिसाइडेशन हुआ है तब से यह कोलेज छाया हुआ है और बहुत सरे स्टुडेंट्स की पेरेंट्स प्राइवेट कोलेज तो आज इसके बारे में हम कंप्लीट में डिसकस करने वाले हैं तो चलिए देख लेते हैं आज हम तो गाइस यह कोलेज डिस इजन प्राइवेट कोलेज और डिस इज ओपन इन 2018 2018 के अंदर एक नमबर 27 और राजस्तान इस्ते लेजिस्टेट्टिव जो भी डिपार्टमेंट होता है इनका उसके अंदर जो है युजी सी ग्रांड कमिशन अंडर टेक्निकल इसेटी अप्रूब डिस इज कोलेज ओपन इन 2018 ओके पूरी कम्प्लीट में डिसकस करेंगे कितने सारे कोर्सेज प्रवाइड करता है क्या क्या इसकी फीज प्रोग्राम है क्या सारा सीद है क्या स्टुडेंट्स के रिविवीव रहे हैं राइट यह पस्टो बोल तो मैं आपको बता दूँ कि यह कोलेज जो है 2018 के अंदर ओपन हुआ है और अभी 2022 चल रहा है यानि कि बेसिकली चार साल इसके चार साल इसका ओल्मॉस्ट कम्प्लीट हो चुका है ओर इसका जो प्लेस्मेंट सेशन है जो भी तीन साल के से होता है उसका तो ऐसे साब 2021 में मानके चलो और जो इनके जिस लैक ज that's राइब उसह साल के सो फेलो इसा कुछ देखने को मिल रहा है राइट सो अब इसके बारे में आज हम कंप्लीट में डिसकस करने वाले कि आपको इसमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए और यह एक अच्छा कोलेज है कि बुरा कोलेज है राइट क्योंकि स्टुडेंट्स सिंप्ली यह क्यों पूसते हैं कि भाईया हमें यह सब नोट एक्सिलेंट जस लाइक टोप ग्राइं तो आफ दिस नोर्मल आंग अब मान के चल सकते हो अब अपन इसके ज़स्ट की अगर पन बात करें तो टीचिंग फेकल्टी वरी गूद आइड अज लाइक अंद दे मेक इस्टुडेंट रेडी फोर इंडिस्ट्री वर्क अ तो यह राइटिंक जो है मुझे बहुत खुशी हुई कि बहुत ही कम स्टुडेंट ने जो है इसकी तारीफ नहीं की यानिकि ओल्मोस 97 श्टुडेंट 97 परसेंट जो स्टुडेंट्स होते हैं उन्हें इसकी तारीफ ही की कि जिस प्रकार से कोलेज ओपन हुआ है उस परकार से जो है फेसिलिटीज आर वेल और गुड राइट अब इसके अपन प्लेसमेंट रश्यों की अगर बात करें तो कितना प्लेसमेंट में बनाव कौन कौन सी कंपनी जिस लाइए रिया रिकूरूट कर रही है जो है जो है प्लेसमेंट की अगरपन बात करें तो यह प्लेसमेंट इस नोट गूट टिक है प्लेसमेंट इस नोट नॉर्मल इस वेरी बेड़ प्लेसमेंट अस लाइक के आप मान के चल सकते हो तो 1.5 LPA to 425 LPA इस न हाइस प्लेसमेंट तो प्लेसमेंट के मामले में थोड़ा वीक करनिशन पर डिस जिजन गौर्वर्मेंट कोलेज और इसका जो है थरी साल के कोर्सेंट होते हैं उसका तो प्लेसमेंट आइस फस्स प्लेसमेंट हुआ होगा कुछ स्टुडेंट्स के रिव्यू बताता हूं आपको क्या रहा है और यहार बहुत सारे कोर्सें यह प्रवाइट करता है बेसिकली सी यू इटी में पार्टिसपेट करने का मतलब यह है कि सारे कोलेज अच्छे ही नहीं होते जनरली में आपको बता दूँ जो हैицum करेंने कि आफित अगरा आप गुंगल पर चेक करते देने आपको बहुत ही जधा देखने नहीं को मिलेगा किसी ने जाओदा यह नहीं हो बहुत सारे स्टुडेंट ने मेरे को 9 LPA लिग के रखा है 5 LPA भी बेज़ जा है बहुत सारे मेरे को काई कि प्लेश्मेंट होता ही नहीं है राइट सो आप इस पर ध्यान ना दे स्पेशली कुछ वेबसाइट बगरा दी गई है जैसे सिक्षा.com है को दुनिया है यहर वहां पे जो है कुछ भी युनिवर्सिटी वाले भी जो है मलब फेक वहां पे करवा देते हैं अपडेट स्टुडेंट का नाम डाल की ठीक है तो जस्त आप उस पे बिल्कुल ध्यान हादी आप कहीं भी एगर एडिमिशन लेते हैं फस्त वर्पोल आप उसकी ऑपीशियल भी जो वेबसाइट होती है उसके ओपर जाके जरूर चेक करें कि उसने हाईस्ट प्लेस्मेंट कितना डाल रखा है और जो वहां पे एगर हाईस्ट प्लेस्मेंट डालता है देन उसक जाके बात करते ही हाथ में पुरा पैसा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है राइट राज़स्तान में तो तो यह सारा सिन है जाईस कि बेसिकली यार अगर मैं बात कुरू कि दो जार जो आठारा में कोलेज ओपन हुआ है और अभी तक कि इसके अंदर मुझे कुछ बेट तिंग नहीं लगा राइड क्लासें जार वकिंग वेल एंड गूट होस्टल वाइफाइड फेसिलिटी आर अवेलेबल विकोज बिस इ इतने है कि राइड क्लास्रूम ठीक टाक है वाइट बोर्ट अवेलेबल है जो यह लगा हुआ है तो आप एक गूप जाके पढ़ाई करिएगा और देर इसे ग्राउंड इस प्रवाइड फ्रेश ओप प्लेट टेनिस ऑप स्टुडेंट्स और टीचर की अगर मैं बात तो वेलेंड गुट राजस्तान में बहुत अच्छे टीचर देखनों को मिलते हैं तुम्हारे पंजाब और देली डेली में ठीक टाक होते हैं घरियाना की तरह नहीं होते राजस्तान में बात कुरूट तो टीचिंग वालिटी आपको कई मिली नहीं सकती राजस्तान जैस कि यह कोलेज कैसा है अच्छा है की बूरा कोलेज राइट जनरली जो है मैं आपको सिंफली फंडा बता रेता हूं जो 2018 में कोलेज उपन हुआ है और आप उसमें अगर इंडमिशन लेते हैं देन इस नोट सफिशेंट पो यू ठीक है फॉस्ट पॉल वहां पे आपको बहुत कम होगे एक्सपिरियंस बहुत कम होगा कॉलेज का इंस्ट्रास्ट्रेक्चर उतना डवलप नहीं होगा फैकल्टी उतनी डवलप नहीं होगी मिनेजमेंट तक प्रो सेस है मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि आपको बहुत पुराने कोलेज में एडमिसन पिर उसे में क्या फाइदा है ना एसे भी बहुत सारी स्टूडेंट्स की क्वारी आती है कि मारे साथ रेगिंग होती है जो टीचर मारा सपोर्ट नहीं करते हैं जो प्रिंसिपल है उसका जो मामा का बेटा रहता है वहां पे उसका बतिजा है वह सीनेर्स प्रिशान करते हैं यार आपकी ऐसी कोई भी क्वारी हो हमारा हेल्प लाइन नंबर 24 होर्स तक अबलेबल होता है ठीक है आप एक बार जो है मेसेज करके हमारी टेम को फुल जो है इ बढ़ता हो डारिक्टर ही नहीं रहेगा मां पे ठीक है रियल्टी यह है यह सोचल मीडिया की पावर है ओके तो जस आप इसको बिल्कुल भखुबी ध्यान रखे और डिस इन नॉर्मल को लेज नोटे गुड नोटे बैट मेरा किसी भी कोलेज को जो है ठेस पहुचाना न कुछ बेजर जो है रिक्वार्मेंट्स चाहिए जस लाइक वाइफाई एंड अदर ओके इसके रिकार्डिंग ज्यादा कुछ इन्पोमेशन नहीं मिल पाईए विकोज बहुत इकम स्टुडेंट से मेरा कॉंटेक्ट हो पाया और जस जो है गूगल पे अगर मैं चेक करू देन जो अदर अदर वेवसाइट पर अलग लग रेशियो लिखा हुआ है कहीं पर 10 LPA का प्लेश्मेंट रिकर का है कहीं पर 5 LPA का है कहीं पर 14 LPA का प्लेश्मेंट है तो यह सारा स्थिन था ओके सो देशिज आप अगर एडमिशन लेना चाहिए तेन यू कन विजिट कोले पूरा सब कुछ डिटियल चेक कर लें अगर आपको इंटरस्ट होता है देन यू कन टेक एडमिशन इन प्राइवेट कोलेजेज बिकोज हम जो है प्राइवेट कोलेजेज का बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते ऐसा नहीं है कि प्राइवेट कोलेज अच्छे नहीं होते लेकिन प्राइवेट कोलेज यह जो रेस्पोंस है दिशी रिसीव वेरी बैट फॉम दे लास्ट तो यहर्स तो आई नोट डेडिकेटेट फॉर्ट प्राइवेट कोलेजेज अक्सेप्शनल केस दस लाइक बिट्स पिलानी स्रम इंस्ट्टूट फेलोर इंस्ट्टूट अधर ठीक है तो फूब पढ़ते रही है छोटों से प्यार करिए बड़ों का समान कीजिए और प्राइवेट कोलेज में जो है आप दस्ट यह जो सिख्शा वेबसाइट है कोलेज दुनिया है गुगल है इस पर जो है यह जो एस ओई शर्विसेश एस एम सर्विसेश स्सी लगे हैं यह जो है ताजमेल जैसे हमारा कोलेज बना हुआ है उसके चकर में बिल्कुल ना आए और अपने पेसे बिल्कुल बर्बाद ना करें में जो आपका मोटीव होना चाहिए वह आपका प्लेस्मेंट है वहाँ पर जो सीनियर पड़ रहना तुमारे वह बिल्कुल आपको सटिक जानकारी देंगे और वह बिल्कुल कभी भी नहीं चाहिए कि जो है यह जो मेरा चोटा बर्दर आ रहा है उसकी जिंदगी बर्बाद हो सकें ठीक है बिल्कुल नहीं चाहिए वह आपको रियल बताएंगे कि यह एकदम घठीय है मत आना यह पर अच्छा है आ प्रिशान रखे और हमारा जो है मिशन गारंटेट गवर्डमेंट कोलेज तो एवरेज प्लेस्मेंट 10-15 लाग प्रोग्राम विज रर्निंग तो यूपन कोंटेक्ट नाव लिंक इन दे डिस्क्रिप्शन बोक्स और कांसलिंग हेल्प लाइन नबर इन डिस्क्रिप्शन की साथ किसी भी कोलेज में आपके साथ कोई बीएकर प्रोब्लम आ रही है आपके साथ कोई रैगिंग हो रही है या आपकी स्टूरेंट रखी जाती है स्टुडेंट की शारी और जो है फिल युनिवर्सिटी वालों से जो हमारी टीम है वो ठीक है थैंक यू शो मुच